Friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आज हम बात करने वाले हैं एक solar system सेटअप के बारे में, जो कि आपका 2000 से 2300 रुपए के बीच में आपको पड़ने वाला है। अब आपको मैं बताने वाला हूं पूरा एस्टीमेट, जो कि आपका जो है 2000 से 2300 के बीच में होने वाला है। तो ये solar system सेटअप बहुत ही छोटा solar system सेटअप है। जो लोग बड़ा solar system सेटअप नहीं ले पा रहे हैं और लाइट से परेशान हैं, तो उनके लिए ये मैं solar system सेटअप लाया हूं और उनके लिए मैं बताऊंगा बहुत ही बेहतरीन तरीके से बहुत ही बेहतरीन solar system सेटअप, जिन्हें कि उन्हें मतलब कि लाइट जलाने में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और लाइट को भी उन्हें कनेक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है अगर उन्हें ज़्यादा काम नहीं है तो। ये छोटा solar system सेटअप है, कितने का क्या है सब कुछ मैं आपको इसमें इस वीडियो के जरिए बताऊँगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको एक solar panel लेना होगा, जो है मैं आपको बता दूं, एक आपको solar panel ख़रीदना होगा। वो कितने का होगा वो सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों। एक आपको solar panel ख़रीदना होगा जो कि 20 वाटेज का लेना है। 20 वाट का solar panel आपको ले लेना है, जिसमें कि आपको ओरिजिनल ल्यूमिनस वगैरह का लेंगे तो आपको 25 ईयर की गारंटी उसमें आपको देखने को मिलेगी। जैसा कि ल्यूमिनस है कंपनी या फिर एक्साइड वगैरह है, आप इन कंपनियों का ख़रीद सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों। इसमें आप solar panel देख लीजिए इस तरीके से हुआ। और उसके बाद आपको एक battery चाहिए। battery आपको छोटी चाहिए जो कि seven point five A H की 12 वोल्ट की battery आपको लेनी है, जो कि मार्केट में आपको जो है छः सौ रुपये से लेकर के नौ सौ रुपये के बीच में देखने को मिलेगी। ये अलग अलग कंपनियों के अलग अलग रेट होते हैं दोस्तों। किसी कंपनी की 600 की भी मिल जाएगी, किसी कंपनी की आपको नौ सौ रुपये की, आठ सौ रुपये की जैसे भी है मिल जाएगी। और उसके बाद हम battery के बाद बात करें तो सोलर चार्ज कंट्रोलर, ये देखिए आप सोलर चार्ज कंट्रोलर, ये बहुत ही ज़रूरी है, जो कि battery को फुल चार्ज होने से रोक, मतलब कि battery को फुल चार्ज होने के बाद चार्जिंग बंद करता है और सारे प्रोटेक्शन होते हैं, लो battery सारा कुछ। तो सोलर चार्ज कंट्रोलर ये आपको एक्साइड कंपनी का तीन सौ रुपये के लगभग मार्केट में देखने को मिल जाएगा, दस एम्पियर का, जो कि पर्याप्त है इस battery को चार्ज करने के लिए, solar system सेटअप के लिए। और इसमें जो है हम डायरेक्टली battery को नहीं चार्ज कर सकते, नहीं तो ये आपको battery को कुछ दिन में डैमेज कर देगा solar panel. तो देखिए ये दोस्तों, इसमें जो आपका सोलर चार्ज कंट्रोलर है वो आपको तीन सौ रुपये का देखने को मिल जाएगा मार्केट में, और ये दस एम्पियर का रहता है। और इसमें जो है फुल चार्ज का जो है कट ऑफ होता है और लो बैटरी का आपको कट ऑफ मिलता है इसमें। और उसके बाद आपको बता दूं ओवर वोल्टेज ये नहीं होने देता है और आउटपुट भी ये कंट्रोल करता है। आउटपुट इसमें जो है आप ले सकते हैं, उसमें मिलता है कनेक्शन। तो इस तरीके से सोलर चार्ज कंट्रोलर हो गया। और उसके बाद आप जो है इसमें वायर भी थोड़ा लगाएंगे। वायर ये आप जो है जितना लंबा चाहिए, वायर तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे कितना लंबा ले जा रहे हैं। तो वायर आपको मान लीजिए थोड़ा दूरी है तो मान लीजिए सौ रुपये का, एक सौ पचास रुपये का वायर आपका हो जाएगा दोस्तों, एक सौ पचास रुपये का वायर मान लीजिए मोटा मोटा। और उसके बाद अगर आप जो है इसमें सोलर चार्ज कंट्रोल वो सो सॉरी सोलर कन्वर्टर लगाते हैं, जो कि आपको 12 वोल्ट से 230 वोल्ट की सप्लाई आउटपुट करता है। अगर ये लगाते हैं तो इसमें आप जो है मोबाइल चार्जिंग आप कर सकते हैं, एसी बल्ब जला सकते हैं और बाकी जो है आप ये जितने भी उपकरण हैं आप चलाना चाहें, मोबाइल चार्जिंग है, लैपटॉप चार्जिंग है, ये सारा कुछ आप इसमें एलईडी बल्ब है, ये आपका 100 वाटेज से 200 वाटेज का आता है, जिसकी कीमत आपको लगभग मार्केट में ढाई सौ रुपये के लगभग देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से ये सोलर चार्ज कंट्रोलर का सेटअप है। और ये अगर आप इसमें सोलर कन्वर्टर नहीं ले रहे हैं तो आप डीसी प्लेट खरीद सकते हैं, जो कि तीस रुपए की मार्केट में आ, आती है। तो अगर मगर उसमें आपका मोबाइल चार्जिंग नहीं होगा और एसी वाले बल्ब आप नहीं जला पाएंगे। और तो दोस्तों इसका हम अगर पूरा मोटा मोटा एस्टीमेट मान लेते हैं तो आपको मैंने अभी पैनल का रेट नहीं बताया है। जो 200 वाट का पैनल है, ओरिजिनल पैनल आप लेंगे तो ये आपको वो सॉरी 20 वाट का ये आपको आठ सौ रुपये से हज़ार रुपये के बीच में देखने को मिलने वाला है। तो इसका हम एक मोटा मोटा एस्टीमेट पूरा निकाल लेते हैं इधर साइड में। तो देखिए मान लीजिए हम मिनिमम ही जोड़ते हैं, उससे थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। आठ सौ रुपये आप पैनल का जोड़ लीजिए, छः सौ से नौ सौ के बीच में है, आठ सौ रुपये ही हम बैटरी का भी जोड़ लेते हैं। उसके बाद सोलर चार्ज कंट्रोलर हम तीन सौ रुपये का जोड़ लेते हैं, एक सौ पचास रुपये का हम वायर जोड़ लेते हैं। और उसके बाद ये तो ऑप्शनल है आपका, इसे आप लगाना चाहें तो लगाएं, ना लगाना चाहें तो ना लगाएं। तो फ्रेंड्स आइए अब हम इसको पूरा कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए आठ सौ रुपये आपका एट हंड्रेड हो गया पैनल का, एट हंड्रेड हो गया आपका बैटरी का, थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपका इसका हो गया सोलर चार्ज कंट्रोलर का, और एक सौ पचास रुपये का आपका हो गया है ये वायर। तो ये आपका दो हज़ार पचास रुपये का ये एस्टीमेट रहा इतना।
ये देख पा रहे हैं आप, दो हज़ार पचास रुपये का आपका ये सिस्टम पूरा तैयार हुआ। और अगर आप सोलर चार्ज कंट्रोलर भी साथ में लगा रहे हैं तो दो सौ पचास रुपये आपका इसका भी और ख़रीदना पड़ेगा आपको और ऐड हो जाएगा ये दो सौ पचास रुपये। तो ये आपका तेईस सौ रुपये का पूरा पूरा देखिए दोस्तों एस्टीमेट ये तैयार हो गया। तो मैंने आपको बताया था दो हज़ार रुपये से तेईस सौ रुपये यानी टू थाउजेंड रुपीज़ से two two thousand three hundred rupees के बीच में आपको ये पूरा सेटअप देखने को मिलेगा। ये ऑप्शनल है, इसे आप अगर लगाना चाहें तो लगाएं, ना लगाना चाहें तो ना लगाएं, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको आप लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं सोलर चार्ज कंट्रोलर। तो इस तरीके से एक ये छोटा सा solar system सेटअप का मैंने आपको ये वीडियो बताया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। और इसका इंस्टॉलेशन आप खुद से ही कर सकते हैं, इसमें कोई भी ज़्यादा तामझाम नहीं है। मैंने कितनी भी solar system सेटअप की वीडियो डाली है, आप उन वहाँ जा कर के मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.